हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel efficiency classes में। दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है use of BC, AD, BCE और CE। काफ़ी सारे स्टूडेंट्सों में ये डाउट्स होता है कि हिस्ट्री के डेट के साथ अगर BCE, AD, BC या CE हो तो इसका मीन्स क्या होता है। हमारा आज का वीडियो इसी कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए है दोस्तों। तो बढ़ते हैं आगे। इसकी शुरुआत होती है हिस्ट्री के पॉप डायनोसियस से, जिनका मानना था कि हिस्ट्री को एक सीक्वेंस वे से लिखा जाना चाहिए। तो ये स्टार्ट कहाँ से किया जाए, तो इन्हें एक रेफरेंस पॉइंट की ज़रूरत थी। तो दोस्तों, इन्होंने उस रेफरेंस पॉइंट को किसके बनाया? इन्होंने जीसस ऑफ बर्थ को और रेफरेंस पॉइंट बना डाला। यानी कि जीसस के बर्थ के पहले जो भी इवेंट्स हुई हैं हिस्ट्री में, उनको हम डिनोट्स करते हैं BC के थ्रू, जिसका मतलब आ जाता है before Christ. जी हाँ दोस्तों, बर्थ ऑफ जीसस ही और रेफरेंस पॉइंट था हिस्ट्री का, जिसके पहले के डेट को BC कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे मानिए दोस्तों कि मम्मी आज से 2500 इयर्स BC में हुआ था, इसका मतलब हो गया before Christ, यानी कि जीसस के बर्थ के ठीक 2500 इयर्स बिफोर ये चीज़ हुआ था। अगला आता है दोस्तों AD, इसको कहा जाता है एनो डोमिनी। बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि इसका फुल फॉर्म होता है आफ्टर डेथ ऑफ जीसस। नहीं दोस्तों, AD started from the birth of Jesus. AD जो स्टार्ट हुआ था वो जीसस के बर्थ से शुरू हो गया था। एग्जाम्पल के तौर पे हमारा कंट्री इंडिया आज़ाद हुआ था 1947 AD को। इसका मतलब ये हो गया दोस्तों कि जीसस के बर्थ के 1947 इयर्स के बाद हमारा कंट्री आज़ाद हुआ था। यानी AD को डिनोट हम लोग करते हैं जीसस के बर्थ के बाद वाले दिनों को। दोस्तों और दो बात आते हैं काफ़ी सारे स्टूडेंटों में, BCE और CE। दोस्तों ये BC और CE का जन्म जूइस के कारण हुआ। जो जूइस थे इनको प्रॉब्लम था वर्ड लॉर्ड से, क्योंकि BC वर्ड में before Christ जो क्राइस्ट वर्ड आता था वो यूज़ होता था जीसस के लिए, जो ज्यूस को पसंद नहीं था। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम अपना खुद का ही एक तरीका बना लें। तो उन्होंने ये तरीका बनाया BCE और CE। दोस्तों ये BCE और CE होता क्या है? BCE को हम लोग बिफोर कॉमन एरा भी कह सकते हैं या बिफोर करेंट एरा, जो कि BC का सेम मीनिंग है। before Christ जो BC का मीनिंग है वही बिफोर कॉमन एरा का और बिफोर करेंट एरा का मीनिंग। दोस्तों अगला पॉइंट हमारा बनता है कि CE क्या होता है। CE को हम लोग कॉमन एरा या करेंट एरा के नाम से जानते हैं। ये सेम मीनिंग एज AD, यानी जीसस के बर्थ के बाद वाले दिनों को हम लोग CE भी कह सकते हैं।
अगला क्वेश्चन ये बनता है दोस्तों कि ये CE AD BC को हम लोग लिखे कैसे, how to write BC या AD। मान लीजिए दोस्तों BC को लिखना है तो आपको उसको ईयर के बाद लिखना होगा 1299 BC, और AD ईयर के पहले पुट होता है। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।